नमस्कार दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। शीघ्र लेखन एवं मुद्र लेखन कौशल परीक्षा का सर्टिफिकेट आपको दिया जाएगा। कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, संपूर्ण जानकारी के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहे। इस प्रकार आप देख सकते हैं, शीघ्र लेखन एवं मुद्र लेखन कंप्यूटर कौशल परीक्षा परिषद लोक शिक्षण संचालनालय इंद्रावती भवन नवा रायपुर अटल नगर द्वारा जो है आयोजित किया जाएगा, एग्जाम आयोजित किया जाएगा। देखिए, नवा रायपुर द्वारा आयोजित की जाने वाली शीघ्र लेखन एवं कंप्यूटर मुद्र लेखन की कौशल परीक्षाओं के लिए योग्यताधारी अभ्यर्थियों से ऑनलाइन आवेदन पत्र परिषद की वेबसाइट पर दिनांक सात दो दो हज़ार चौबीस से आमंत्रित किए गए हैं। आवेदन प्राप्ति की अंतिम तिथि सत्ताईस फरवरी दो हज़ार चौबीस निर्धारित की गई है। इन परीक्षाओं में शामिल होने के लिए अभ्यर्थियों जो परीक्षार्थी की आयु सीमा सोलह वर्ष तथा न्यूनतम शैक्षणिक अर्हता दसवीं उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। मतलब जिनका उम्र सोलह वर्ष हो चुका है और दसवीं पास है, वे इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके लिए अधिकतम सीमा नहीं बताया गया है, तो जिन कम से कम सोलह वर्ष, उम्र सीमा कम से कम सोलह होना चाहिए, अधिकतम कोई लिमिट नहीं है। परीक्षार्थी अभ्यर्थी परिषद की वेबसाइट में महत्वपूर्ण सूचना लिंक में जाकर परिषद की छत्तीसगढ़ राजपत्र दिनांक तीन आठ दो हज़ार तेईस में दर्शित विस्तृत विवरण दिशा निर्देश का अवलोकन अनिवार्य रूप से करने के बाद ऑनलाइन आवेदन प्रस्तुत कर सकते हैं। आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है। देखिए, इसके लिए परीक्षा का विषय चार प्रकार की परीक्षाएं आयोजित होगी। देखिए, हिंदी अंग्रेजी शीघ्र लेखन, हिंदी अंग्रेजी कंप्यूटर मुद्रा लेखन, हिंदी अंग्रेजी कंप्यूटर मुद्रा लेखन, हिंदी अंग्रेजी कंप्यूटर मुद्रा लेखन, जिसमें आप किसमें लेना चाह रहे हैं, ठीक है। अलग अलग परीक्षा के लिए अलग अलग शुल्क है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं, सौ शब्द प्रति मिनट की गति से आप किसके लिए आपको प्रमाण पत्र चाहिए, तो इस प्रकार आप देख सकते हैं चार प्रकार की परीक्षा है, आपको किसमें जो है अप्लाई करना है आप देख सकते हैं। इसके लिए फीस अलग अलग है। देखिए, सामान्य, अन्य पिछड़ा वर्ग और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति दोनों के लिए अलग अलग शुल्क रखा गया है। परीक्षार्थी को प्रत्येक परीक्षा के लिए पृथक पृथक आवेदन तथा परीक्षा शुल्क का भुगतान करना अनिवार्य होगा। अपरिहार्य कारण से परीक्षार्थी परीक्षा में शामिल न होने की दशा में किसी भी स्थिति में परीक्षा शुल्क वापस नहीं होगा। परिषद की वेबसाइट पर परीक्षा के एक सप्ताह पूर्व प्रवेश पत्र अपलोड कर दिए जाएंगे, जिसमें परीक्षा की तिथि, आवंटित परीक्षा केंद्र, बैच क्रमांक एवं समय इत्यादि की जानकारी प्रविष्ट रहेगी। हिंदी शीघ्र लेखन की परीक्षा के लिए केवल पाँच संभाग रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर, जगदलपुर एवं अंबिकापुर परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं तथा अंग्रेजी शीघ्र लेखन के लिए रायपुर संभाग में एक परीक्षा केंद्र बनाया गया है। विभिन्न गति की कंप्यूटर मुद्रा लेखन पाँच सौ, आठ हज़ार, सॉरी, पाँच हज़ार, आठ हज़ार, एक हज़ार की डिप्रेशन प्रति घंटा के मान से की कौशल परीक्षाओं के लिए परीक्षा केंद्रों पर उपलब्ध कंप्यूटर सिस्टम व अन्य सुविधाओं के साथ ही परीक्षार्थियों की संख्या के आधार पर परीक्षा केंद्र आवंटित किया जाएगा। जितने आवेदन जाएगा उसके आधार पर जो है परीक्षा सेंटर और बढ़ाया जाएगा। परीक्षा के लिए आवेदन प्रस्तुत करते समय यदि किसी भी प्रकार की आपको समस्या आती है तो आप इस नंबर, इस ईमेल से संपर्क कर सकते हैं और इनका जो मुख्य का जो मुख्यालय है इस प्रकार से आप देख सकते हैं।
ये रहा। अब देखिए इसके लिए जो क्या-क्या और दिशा निर्देश है, ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, पूरी जानकारी आपको देता हूँ मैं। ये रहा देखिए जो राजपत्र में प्रकाशित है। तो परिषद के उद्देश्य क्या है, विभिन्न शासकीय अर्धशासकीय कार्यालयों एवं स्वायत्तशासी संस्थाओं में डाटा एंट्री ऑपरेटर, प्रोग्रामर, सहायक प्रोग्रामर, सहायक ग्रेड थ्री तथा शीघ्र लेखक, स्टेनोटाइपिस्ट के पदों पर नियुक्ति के लिए परिषद द्वारा आवश्यक कौशल एवं कंप्यूटर पारंगतता के लिए मूल्यांकन हेतु तो हिंदी और अंग्रेजी Computer typing कौशल परीक्षा एवं हिंदी अंग्रेजी स्टेनोग्राफी की परीक्षाएं आयोजित करेगा तथा पात्र अभ्यर्थियों को प्रमाण जो पत्र दिया जाएगा। इस प्रकार से देख सकते हैं परिषद का गठन इनके सदस्य द्वारा किया गया है। परीक्षाएं तो प्रदेश में परीक्षाएं नीचे वर्णित नियमों के अनुसार होगी। इस प्रकार से आप देख सकते हैं परिषद द्वारा आयोजित समस्त परीक्षाओं के लिए आवेदन परिषद की वेबसाइट पर ऑनलाइन किए जाएंगे। परीक्षाएं प्रत्येक छह माह में दो बार होगा, इस प्रकार से देख सकते हैं। उसके बाद हिंदी शीघ्र लेखन के लिए सौ शब्द प्रति मिनट, शीघ्र लेखक के लिए हिंदी शीघ्र लेखक के सौ शब्द प्रति मिनट, इस प्रकार यह जो परीक्षा की माध्यम है, ठीक है, आप देख सकते हैं। तो ये रहा जो राजपत्र का नियम निर्देश दिया गया हिंदी शीघ्र लेखन के लिए परीक्षा की पद्धति क्या रहेगा, इस प्रकार से देख सकते हैं। कितने मिनट का रहेगा, तो चालीस मिनट में Computer typing करना होगा, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं परीक्षा ख के लिए हिंदी और अंग्रेजी अलग-अलग के लिए देखिए पाँच हज़ार की डिप्रेशन में क्या रहेगा, ठीक है। तो इस प्रकार देख सकते हैं। ये सभी पीडीएफ आपको सीधे हमारे टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखिए कैसे करना है ऑनलाइन आवेदन, कैसे करना है। तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए पहले आपको अपने सर्च बॉक्स पर टाइप करना है, क्या करना है देखिए ये, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको डायरेक्ट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, क्लिक करते ही आप इस वेबसाइट पर पहुंच जाएंगे। शिक्षा C G N I C dot in type करेंगे, ठीक है। इसके बाद आपका सामने इस प्रकार से पेज आएगा, उस पर सर्च करेंगे तो ऑनलाइन आवेदन दिखाई देगा, परीक्षार्थी के लिए ऑनलाइन आवेदन दिखाई देगा। इसमें आप जो है देख देखेंगे Computer typing और shorthand कौशल परीक्षा हेतु परीक्षार्थी ऑनलाइन आवेदन। देखिए देखिए आप सर्च करेंगे शिक्षा C G N I C dot in तो इस प्रकार से आपके सामने पेज आएगा। इस पेज में आप क्या करेंगे, देखिए इस प्रकार से आवेदन कैसे करें, ऑनलाइन आवेदन भरने के दिशा निर्देश, सभी जानकारी इसमें दिया गया है इस प्रकार से। अब आप क्या करेंगे, देखिए यहाँ थ्री डॉट दिख रहा है, इस पर क्लिक करना है, या आप अपने मोबाइल को डेस्कटॉप मोड पर कर सकते हैं, इस प्रकार से डेस्कटॉप मोड पर कर सकते हैं, ठीक है। डेस्कटॉप मोड पर करेंगे, ठीक है, तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। अब आपको करना क्या है, ये थ्री डॉट दिख रहा है, थ्री डॉट पर आप क्या करेंगे, ठीक है, मुख्य पृष्ठ दिख रहा है हमारे बारे में, टाइपिंग मॉक टेस्ट, ठीक है, इस प्रकार से दिख रहा है। अब नीचे आपको दिखेगा ऑनलाइन आवेदन, तो इस ऑनलाइन आवेदन पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपके सामने पेज ओपन होगा, जिसमें देखिए आप विज्ञापन पढ़ना चाह रहे हैं तो विज्ञापन पढ़ सकते हैं, ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए दिशा निर्देश, ऑनलाइन आवेदन भरने के लिए विवरण। तो देख रहे हैं सभी के लिए आवेदन जो ऑनलाइन प्रारंभ की तिथि सात फरवरी 2024 निर्धारित है, अंतिम तिथि सत्ताईस दो दो हज़ार चौबीस है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। अब देखिए मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन, पहले आपको क्या करना है, अपना मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करना है। तो मोबाइल नंबर रजिस्ट्रेशन करें तो साइन अप करना है। अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर हो चुका है तो आपको क्या करना है, लॉगिन करना है। आप पहले अभी फॉर्म फिलअप नहीं किए है तो आपको क्या करना है, साइन अप करना है। अब आपको अपना क्या करना है, साइन अप करने के बाद अपना मोबाइल नंबर फिल कर लेना है। मोबाइल नंबर फिलिंग फिल करने के बाद देखिए यहाँ कैंडिडेट नेम लिखना है और मोबाइल नंबर डालना है। ठीक है, पहले दोनों काम कर लीजिए, अपना मोबाइल, अपना नेम और मोबाइल नंबर। फिर क्या करना है, आपको सेंड ओटीपी पर क्लिक कर देना है। नाम और मोबाइल नंबर डालने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करें। इस प्रकार से सेंड ओटीपी कर दीजिए। सेंड ओटीपी करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड जो मोबाइल नंबर डालेंगे उस पर आप ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को इस प्रकार से जो ओटीपी आया उसको आपको डालना है। इस टाइम के अंतर्गत आपको जो ओटीपी दिया गया है उसको फिल कर लेना है। ओटीपी फिल हो जाएगा, उसके बाद आपको क्या कर लेना है, वेरीफाई ओटीपी कर लेना है। वेरीफाई ओटीपी करेंगे इस प्रकार से तो आपके देखिए ओटीपी क्या हो गया, वेरीफाइड हो गया। अब आपको क्या कर लेना है, सिंपली ओके कर लेना है। ठीक है, अब पुनः अब आपका जो है रजिस्टर्ड हो गया। अब क्या करें, देखिए अब आपको यहाँ नीचे अपना पासवर्ड बनाना है। ठीक है, कंफर्म पासवर्ड, पासवर्ड बना लेंगे। ठीक है, इस प्रकार आपको जो है पासवर्ड बना लेना है। आप स्पेशल अब कैरेक्टर वगैरह डाल करके आप जो है पासवर्ड बना सकते हैं। उसके बाद आपको क्या कर देना है, सबमिट कर देना है। ठीक है, सबमिट पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार से सबमिट पर क्लिक कर देंगे तो आपका देखिए रिकॉर्ड सफलतापूर्वक सुरक्षित किया गया, मतलब आपका पासवर्ड जनरेट हो चुका है। आपको ओके कर देना है। ठीक है, ओके करेंगे इस प्रकार से देखिए अब जो है पुनः इस प्रकार से आपके सामने पेज आएगा। अब देखिए नीचे आएंगे तो आपको इस प्रकार से दिखेगा कि आपका मोबाइल नंबर पंजीयन हो चुका है। कैंडिडेट के पंजीयन के लिए अब क्या करना है, आपको लॉगिन करना है। तो लॉगिन पर क्लिक कर लेना है। इस प्रकार से लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो पुनः इस प्रकार से आपके सामने पेज आएगा। इस पेज पर आपको नीचे आना है, कैंडिडेट लॉगिन करना है। तो आप अपना मोबाइल नंबर और जो पासवर्ड बनाए हैं उसके माध्यम से आपको क्या करना है, लॉगिन करना है। यदि आप पासवर्ड भूल गए, ठीक है, तो आप पुनः जो है पासवर्ड भूल गए करके जो है इस पर क्लिक करके आप जो है जानकारी दे करके लिख अपना पासवर्ड पुनः जनरेट कर सकते हैं मोबाइल नंबर डाल करके। ठीक है, तो हमको क्या करना है, सिंपली लॉगिन करना है। तो मोबाइल नंबर और पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर लेना है। मोबाइल नंबर और पासवर्ड डालने के बाद यहाँ लॉगिन करें, लॉगिन पर क्लिक कर लें तो इस प्रकार से आपका जो है लॉगिन हो जाएगा, आईडी जो है खुल जाएगा। अब देखिए इस प्रकार से पेज आएगा। इसमें परीक्षार्थियों के लिए निर्देश दिया गया है, आवश्यक निर्देश। परीक्षार्थी अपने नाम के आगे श्री, श्रीमान, कुमारी, स्वर्गीय अंग्रेजी में प्रयोग ना करें, न ही अपने पिता माता के नाम के आगे प्रयोग करें। जहाँ हिंदी में जानकारी मांगी जा रही है वहाँ सिर्फ अंग हिंदी में जानकारी डालें तथा जहाँ अंग्रेजी में जानकारी मांगी जा रही है वहाँ अंग्रेजी में जानकारी डालना है। अभ्यर्थी फोटो अपलोड करने से पहले यह सुनिश्चित करें कि फ़ोटो की साइज़ पचास के बी तथा हस्ताक्षर चालीस के बी से कम तथा जेपीजी फॉर्मेट में हो।
फोटो तथा हस्ताक्षर साफ और स्पष्ट रूप से दिखाई देने चाहिए। गलत या फिर अस्पष्ट फोटो या हस्ताक्षर अपलोड करने पर फॉर्म निरस्त कर दिया जाएगा, जिसके जवाबदारी स्वयं परीक्षार्थी की होंगी। लिंग, जन्म दिनांक, जाति, संवर्ग, आवश्यक शैक्षणिक योग्यता, रोल नंबर, उत्तीर्ण वर्ष, मोबाइल नंबर, ईमेल, वर्तमान पता, स्थायी पता डालें। फील्ड भरना अनिवार्य है। अपूर्ण एवं अस्पष्ट आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएंगे। अपनी शैक्षणिक योग्यता के अनुसार मार्कशीट अपलोड करें और फाइल की साइज 300 के बी से अधिक न हो, केवल पीडीएफ फाइल, ठीक है, ये पीडीएफ फाइल रहेगा और जो फोटो है और हस्ताक्षर है जेपीजी रहेगा, 300 के बी से अधिक नहीं होना चाहिए। अब देखिए आपने दिए गए निर्देशों को पढ़ लिया है तो आप यहाँ क्या करना है, क्लिक कर लेना है। उसके बाद आगे बढ़ना है। आगे बढ़े पर क्लिक कर देंगे इस प्रकार से तो आपके सामने पुनः एक पेज आ जाएगा। इस प्रकार पेज ओपन होगा। देखिए इस पेज में आप आपको क्या आना करना है, ठीक है, आप अपने मोबाइल को डेस्कटॉप पर कर सकते हैं, ठीक, या आप ऐसे मोबाइल को रखेंगे खड़ी, आ, मतलब आ, लैंड, ये अभी मैं लैंडस्केप मोड पर रखा हूँ, ठीक है, आप सिंपली जैसे रखेंगे, ठीक है। अब क्या करना है, देखिए यहाँ रजिस्ट पंजीकरण करना है, मतलब रजिस्ट्रेशन। अब अपना नाम, ठीक है, यहाँ डालना है, ठीक है, हिंदी में मध्य नाम है तो डाल सकते हैं, अंतिम नाम, ठीक है, नहीं है तो नहीं लगेगा, ठीक है। उसके बाद देखिए प्रथम नाम, हिंदी में पिता का नाम, माता का नाम, ठीक है। अब यहाँ देखिए जो अपलोड फोटो, अपलोड हस्ताक्षर, ठीक है, अपना पूरा डिटेल इस प्रकार से फिल कर लेना है सावधानीपूर्वक स्पष्ट अक्षरों में। उसके बाद अपना जो है मार्कशीट क्या कर लेना है, अपलोड कर लेना है। यहाँ आप देख सकते हैं अपलोड हुआ है, वो प्रीव्यू देख सकते हैं, प्रीव्यू का ऑप्शन है, प्रीव्यू देख करके आप जो है आ, सही अपलोड हुआ है कि नहीं ये देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जो है आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा तो आप जो यहाँ डाउनलोड करके देख सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा तो अप्लाई पर फॉर टेस्ट, यहाँ अप्लाई किसके लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं, यहाँ आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ठीक है। परीक्षा देने के लिए आवेदन करें तो इस प्रकार से आपको परीक्षा देने के लिए आवेदन करना होगा, ठीक है। तो पहले आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन करना है, ठीक है। तो अप्लाई फॉर टेस्ट, परीक्षा देने के लिए आवेदन करें, तो पहले इसके लिए आपको आ, क्या करना है, अपना फॉर्म जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस उसको कंप्लीट। मैं आपको आगे की जानकारी यूजर मैनुअल के द्वारा दे रहा हूँ, इस प्रकार से देख सकते हैं। अप्लाई फॉर टेस्ट मेनू, आप इस मेनू में क्लिक करके टेस्ट परीक्षा जो आपको दिलाना है यहाँ से अप्लाई करें। डाउनलोड मेनू, आप इस मेनू में क्लिक करके ई चालान की copy, application form, admit card download कर सकते हैं। अलग अलग टेस्ट परीक्षा में शुल्क का भुगतान करने के लिए या अप्लाई करने के लिए अलग अलग पंजीयन करने की ज़रूरत नहीं है। एक कैंडिडेट एक पंजीयन से अलग अलग परीक्षाओं के लिए फॉर्म फिल कर सकता है, ठीक है। तो ये रहा जानकारी। अब देखिए पंजीयन रजिस्ट्रेशन करेंगे तो पंजीयन रजिस्ट्रेशन करने के बाद पूरी जानकारी आपको फिल करना है। प्रीव्यू बटन में क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका जो है पंजीयन हो जाएगा ये ऐसा, ठीक है। तो प्रीव्यू देखेंगे, ठीक है। तो अब आगे देखिए क्या करना है, रिकॉर्ड सफलतापूर्वक सुरक्षित होगा। परीक्षा देने के लिए आवेदन करें तो अब क्या करना है, आपको अप्लाई फॉर टेस्ट पर क्लिक करना है। परीक्षा देने के लिए आवेदन करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने आ जाएगा कि कौन सा ठीक है, रजिस्ट्रेशन क्रमांक सेलेक्ट करें। तो इस प्रकार से रजिस्ट्रेशन क्रमांक सेलेक्ट करके आपको करना है। यदि एक से अधिक बार परीक्षा में आवेदन करना चाहते हैं तो अप्लाई फॉर टेस्ट का पुनः उपयोग करना है। तो अप्लाई फॉर टेस्ट पर जा करके आपको परीक्षा देना है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। ठीक है, कृपया देखिए यहाँ दिखाई देगा आपका, कृपया ध्यान से जिस परीक्षा के लिए आपने भुगतान किया है अगर आपके खाते से उस परीक्षा के लिए राशि कट चुकी है तो आप पुनः भुगतान ना करें। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। उसके बाद देखिए परीक्षा की गति यहाँ विवरण इस प्रकार से आ जाएगा। तो आपको जो है किसके लिए सेलेक्ट करना है, जिस परीक्षा के लिए आपको एग्ज़ाम देना है उस पर, जैसे ये लास्ट के लिए किया है तो यहाँ सेलेक्ट करके ऐसा क्लिक आपको कर लेना है। उसके देखिए परीक्षा का सेंटर आपको कहाँ लेना है, तो परीक्षा का सेंटर आप जो है सेलेक्ट कर सकते हैं, इस प्रकार से देख सकते हैं। उसके बाद आपका पंजीयन क्रमांक इस प्रकार से आ जाएगा, पंजीयन क्रमांक जनरेट हो जाएगा इस प्रकार से। फिर आप जो है शुल्क का भुगतान करें पर क्लिक करेंगे। शुल्क का भुगतान इस प्रकार से आप कर सकते हैं। आप बैंक पेमेंट में स्टेट बैंक सेलेक्ट करके यूपीआई ऑप्शन से, क्यूआर कोड से या वीपीए ऑप्शन द्वारा किसी भी बैंक से परीक्षा शुल्क आप जमा कर सकते हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। इसके लिए आपके पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। ठीक है, तो इसके बाद वॉलेट से आप कर सकते हैं, यूपीआई पेमेंट से कर सकते हैं। ठीक है, तो अलग-अलग पेमेंट के माध्यम, पेमेंट प्रोसेस के माध्यम से जो है आप पेमेंट कर सकते हैं। इस प्रकार से आप देख सकते हैं। तो ये दोस्तों नीचे जो दिखाई दे रहा है ये सभी पेमेंट करने का प्रोसेस है। इसके माध्यम से आप जो है पेमेंट कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं। दोस्तों यदि आपको इससे रिलेटेड किसी भी प्रकार की कुछ क्वेरी हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो के साथ। Thank you for watching. जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।